नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ टाटा ग्रुप के एक दिग्गज कंपनी के बारे में, जिसका नाम आप बहुत बार सुन चुके हैं, जिसके ऊपर मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूँ। तो इसी कंपनी के बारे में आज बात करूँगा, क्योंकि इसका नाम जो है वो TATA POWER है। तो TATA POWER के ऊपर मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि कल के दिन इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आया है और आपको मैं हमेशा बता के आया हूँ कि कोई भी क्वार्टर का रिजल्ट आने के बाद उस स्टॉक में आप डिसीजन लेना चाहते हैं तो डिसीजन ले सकते हैं। तो क्वार्टर टू का रिजल्ट किस तरीके से हुआ, कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे हुआ, उसको आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि कुछ दिनों में TATA POWER जिस तरीके से भागे है, मतलब जिस तरीके से तेजी दिखा है, तो उसके पीछे तो रीज़न जरूर बनता है। तो रीज़न एक्चुअली रिजल्ट बेसिस आपको देखना पड़ेगा कि रिजल्ट में आपको कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ और कितना कंपनी ने ग्रोथ किया, तो उसी का अंदाज़ा आपको लगने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ जाता हूँ। यहाँ पे मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं करीबन आज के दिन अभी भी मार्केट एक्चुअली नेगेटिव में ओपन हुआ। निफ्टी अभी करीबन करीबन वन परसेंट तक गिरावट, वन परसेंट नहीं करीबन पॉइंट एट फाइव परसेंट का गिरावट दिखाया। तो उसके बाद निफ्टी ने फिर से रिकवरी किया। तो उसी का नज़रिया यहाँ पे भी देखने को मिला। जितने सारे सेक्टर है, सारी हर कोई सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। तो यहाँ पे TATA POWER में भी अच्छा खासा एक गिरावट देखने को मिला मार्केट जब ओपन हुआ। मगर इस गिरावट के पीछे रिजल्ट से कोई आ, मतलब कोई कंपेयर यहाँ पे नहीं करूँगा, क्योंकि रिजल्ट ज़बरदस्त कंपनी ने किया है, उस रिजल्ट के बारे में बात करूँगा। तो ये तो इंटरडे वाला काम हो गया, अप टेन आज गिरावट हो गया, फिर से अप हो गया, तो अप्स एंड डाउन तो चलते रहेंगे। तो आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए। तो TATA POWER के बारे में बात करूँ तो TATA POWER का आपको मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो जिस तरीके से परफॉर्मेंस कंपनी ने किया है इस गिरावट के बाद, मतलब कोरोना के सिचुएशन के बाद जिस तरीके से गिरावट कंपनी ने दिखा है, मतलब अपटेन दिखा है, तो शानदार एक परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे देखने को मिला। तो इस शानदार परफॉर्मेंस के पीछे सिर्फ एक ही रीज़न है, वो है इस कंपनी ने ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है, सोलर पैनल के ऊपर, ग्रीन ग्रीन एनर्जी के ऊपर और, और बहुत सारे विंड्स एनर्जी के ऊपर काम कर रहे हैं। तो बहुत सारे प्रोजेक्ट के ऊपर बढ़िया से बड़ा सोलर पैनल के ऊपर काम कर रहे हैं। तो फ्यूचर में जिस तरीके से इस सेक्टर को आगे आ, जाना चाहिए, उसी सेक्टर में सबसे पहले TATA POWER काम करना शुरू कर दिया। तो TATA POWER ने इसीलिए इसका फ़ायदा अभी से उठाना शुरू कर दिया।
तो इसी का नज़रिया आपको कुछ दिनों में यहाँ पे ज़बरदस्त तेज़ी के रूप में देखने को मिला। जिस कंपनी का प्राइस रेंज करीबन करीबन देखा जाए थर्टी रुपीज़ चल रहा था, अभी वो टू हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ चल रहा है। मतलब आपको एक साल के चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो एक साल मतलब 2020 का अक्टूबर से मैं एक चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, करीबन कंपनी ने 314 परसेंट का रिटर्न दिया। देखिए, कोई भी स्टॉक अच्छा खासा भाग रहे तो उसके पीछे कुछ रीज़न होना चाहिए। रीज़न मतलब कंपनी किस लिए भाग रहे है। कंपनी ऑब्वियसली अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिल रहा है, अच्छा खासा काम कर रहा है, तो इसीलिए भाग रहा है। साथ ही साथ कंपनी का जो रिजल्ट है क्वार्टर बेसिस वो भी शानदार हुआ है, तो इसी का नज़रिया भी आपको देखने को मिलेगा फ्यूचर में। तो देखिए, इंटरडे में तो अप्स एंड डाउन चलते रहेंगे, क्योंकि आ, देखा जाए सात सात दिन तक मार्केट जो डाउन टेन में है, मतलब मार्केट का जो प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, तो उसी का नज़रिया यहाँ पे आपको देखने को मिला। तो थोड़ा सा यहाँ पे गिरावट दिखाया। तो कंपनी के सबसे पहले मैं रिजल्ट के बारे में दिखा देता हूँ, उसके बाद आपको सारी जानकारी यहाँ पे दे दूंगा। तो सबसे पहले मैं आर्टिकल के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे माइंड जो दिग्गज वेबसाइट है, यहाँ पे भी आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया है टाटा पावर प्रॉफिट रेज, मतलब कंपनी ने प्रॉफिट गेन किया है 51%। मतलब खुद का जो फंड है उसका जो पिछले पिछले सालों में, पिछले क्वार्टर में जो प्रॉफिट हुआ उसमें से कंपनी ने 51% मतलब मान के चलिए पिछले क्वार्टर में 500 करोड़ था, अभी 750 करोड़ हो चुके हैं। मतलब कंपनी 50% जाम यहाँ पे दिखाया है। करीबन करीबन 421 करोड़ का टोटल यहाँ पे प्रॉफिट कंपनी ने दिखाया है। तो इसी का नज़रिया आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगा। हाँ, आज के दिन गिरावट हुआ, देखिए अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ, फिर भी गिरावट हुआ, उसके पीछे एक ही रीज़न है, वो है प्रॉफिट बुकिंग। कुछ दिनों से तो ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, बहुत सारे कंपनीज में बहुत अच्छा खासा रिजल्ट आने के बाद भी नेक्स्ट दिन में अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला। तो उसके पीछे कुछ खराब रीज़न नहीं है, उसके पीछे एक ही रीज़न है, वो है प्रॉफिट बुकिंग। कंपनी ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, हर कोई सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, तो इसीलिए अच्छा खासा यहाँ पे तेजी डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर का रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे एक करोड़ों में फिगर दिया गया है। तो टोटली जो फिगर आपके सामने मैं दिखाऊंगा, टोटल कंपनी जो एक्सपेंस किया है, कंपनी जिस तरीके से एक्सपेंस किया है, यहाँ पे देखिए ऑडिटेड फाइल, मतलब ऑडिट हो चुके हैं, उस फाइल को यहाँ पे पब्लिश किया है। तो आप देख सकते हैं करीबन 2364 करोड़, पिछले क्वार्टर में two hundred sorry two thousand two hundred forty four crore, पिछले सालों में और भी कम था 1700 करोड़। तो हर सेक्टर में देखा जाए इस क्वार्टर में अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनकम में ही पहले दिखा दिया। उसके बाद कंपनी के एक्सपेंस के बारे में बात करूँ, कंपनी जिस तरीके से एक्सपेंस किया उसके हिसाब से कंपनी करीबन 1800 करोड़ का एक्सपेंस, पिछले क्वार्टर में 1800 करोड़ का एक्सपेंस, पिछले सालों में 1644 करोड़ का एक्सपेंस। तो यहाँ पे देखिए इनकम के बेसिस से मैं पिछले क्वार्टर की तुलना करूँ तो एक्सपेंस ज़्यादा हो गया था। पिछले सालों में भी देखा जाए एक्सपेंस ठीक ठाक लेवल में था, इस क्वार्टर में एक्सपेंस थोड़ा सा कम हुआ, तो इसका फ़ायदा कंपनी को मिला। देखिए कोई भी कंपनी में प्रॉफिट कितना, इनकम कितना हुआ, उसके बाद उसको टैक्सेस देना पड़ेगा, बहुत सारे चार्जेस पे करना पड़ेगा और उसके सारे एक्सपेंस जोड़ना पड़ेगा, उसके बाद उस, उस कंपनी का प्रॉफिट होगा। तो इस कंपनी ने जिस तरीके से प्रॉफिट गेन किया वो मुझे शानदार लगा, क्योंकि टोटल जो प्रॉफिट हुआ यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, इसको एक बार आपको देखना चाहिए। ज़बरदस्त यहाँ पे प्रॉफिट मुझे देखने को मिला, करीबन 1700 करोड़ का टोटल प्रॉफिट किया। पिछले क्वार्टर में 585 करोड़ का प्रॉफिट किया था, पिछले सालों में 130 करोड़ का प्रॉफिट किया। तो यहाँ पे डबल से भी ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला। तो इसीलिए यहाँ पे माइंड ने बताया 50 से 55% से भी ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला। आप एक बार यहाँ से कंपेरिजन करो तो आपको जरूर देखने को मिलेगा इस प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में। तो कंपनी के ईपीएस के बारे में बात करूँ, कंपनी ईपीएस भी बहुत तगड़ा एक पोजीशन में लेके आके खड़ा कर दिया। 5.72 इस क्वार्टर का ईपीएस है, मतलब अर्निंग पर शेयर है, मतलब आपको जिस कोई भी एक शेयर खरीदने में आपको पाँच रुपया अर्निंग हो रहा है। तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि पिछले क्वार्टर में मात्र सिक्सटी पैसा था, अ, मतलब पॉइंट सिक्स जीरो पैसे थे, और पिछले सालों में तो और भी कम था, पॉइंट वन नाइन, तो बहुत कम था, उसमें से इतना अच्छा खासा जाम हो गया, ये भी एक पॉजिटिव सिंबल माना जाता है। तो कंपनी का जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है उसके हिसाब से मुझे कंपनी में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस लगते हैं। और भी आप सेगमेंट वाइज भी देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए जितने सारे सेगमेंट वाइज कंपनी ने प्रॉफिट कमा है उसके बारे में भी आपको देखना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं करीबन 1800, 1700, 1600। तो ओवरऑल यहाँ पे भी अच्छा खासा एक ग्रोथ देखने को मिला। तो हर डिपार्टमेंट से यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। और कंपनी के बारे में बात करूँ, कंपनी ज़बरदस्त है, इसके ऊपर आपको अ, मतलब बने रहना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म के लिए मत, अ, मत आप काम करना चाहते हैं तो खुद के एनालिसिस करके काम कर सकते हैं। और आपको इंटरडे बेसिस कॉल चाहिए तो आप अ, खुद का एनालिसिस भी करिए, और आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, मेरे टीम के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप इंटरडे कॉल भी मिल सकते हैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट। आप नीचे इस वीडियो के नीचे एक टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, उस लिंक में जाकर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा कॉल। तो कंपनी के बारे में बात करूँ, कंपनी का लाइफ टाइम चार्ट के बारे में बात करूँ, मैक्सिमम चार्ट के बारे में बात करूँ, हमेशा आपको अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। देखिए कंपनी बहुत दिनों तक एक फ्लैट मूवमेंट में चल रहा था, एक इस पीरियड में देखा जाए तो कंपनी एक फ्लैट मूवमेंट में चल रहा था। उसके बाद कंपनी ने जो रिकॉर्ड ब्रेक किया उसके बाद कभी भी नीचे नहीं आया। देखिए कंपनी नीचे भी आ सकता है, देखिए ये कोई बात नहीं हो गया कि कंपनी रॉकेट की तरह भाग गया और भी रॉकेट की तरह भागेंगे।
डाउन तो होगा ही, प्रॉफिट बुकिंग तो होगा ही, तो उतना ज़बरदस्त गिरावट हो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसको आपको देखना चाहिए। तो जिस तरीके से क्वार्टर बेसिस कंपनी परफॉर्मेंस कर रहा है उसके हिसाब से मुझे लगता है कंपनी में फ्यूचर में जरूर एक पोटेंशियल वाला काम करने वाले हैं। तो इसके ऊपर आपको हमेशा बने रहना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन भी अच्छा है 69,000 करोड़, और कंपनी का जो हाई था 52 वीक का वो 267 और लो था 51। तो मतलब कितना यहाँ पे डिफरेंस है आप देख सकते हैं। तो कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड भी देते हैं, करीबन सेवन टू परसेंट का कंपनी डिविडेंड भी दे चुके हैं। और कंपनी का पी रेशियो देखा जाए तो एट्टी फोर्टी एट है, तो 48 भी, आ, करीबन 200 प्राइस रेंज में कोई भी स्टॉक का प्राइस पी रेशियो 48 है, तो ये भी थोड़ा सा मुझे हाई लग रहा है। देखिए थोड़ा सा यहाँ पे गिरावट हो सकते हैं, आप इस स्टॉक में खरीदारी करके रखें तो आप पैनिक मत होना, फ्यूचर के लिए सोचिए इस कंपनी के बारे में, तो आपको जरूर एक पोटेंशियल मिलेगा। क्योंकि जिस तरीके से, उम, अ, गवर्नमेंट ने जो नया नया पॉलिसी लिया आ रहा है और, अ, जि-, जिस तरीके से इस कंपनी ग्रीन एनर्जी के ऊपर काम कर रहा है, उसके हिसाब से कंपनी में फ्यूचर में आपको जरूर फायदा मिलने वाला है। तो इसके ऊपर आप स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। मेरे कहने का मतलब आप समझ चुके हैं, तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।